तो देखते हैं को और सुनते काने को एक दफ़ा फिर शारुक का सलाम पहुंचे तो जनाब आज की क्लास के इंदर हम मनाएंगे कम्प्लीट वर्डप्रेस की वेबसाइट ठीक है और इस वेबसाइट के अंदर हम मनाएंगे यहां पर लोगो होगा यहां पर कुछ बटन्स होंगे जो हमारे वेबसाइट का लुक होगा वह कैसा होगा यह आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर होगा यहां पर लफ साइट पर लोगो होगा यहां पर कुछ बटन्स होंगे जो हमारे करसर के साथ मूव होंगे यह टेक्स्ट आ रहा होगा यह में जा रहा होगा क्लिक यह क्लिक है इस तरह यह एक हमारा सेक्शन होगा एक सेक्शन होगा एक section ही होगा और service का section होगा testimonials होगे हमारे clients के और ये logo और ये किलाएगा हमारा footer area ये area हमारा किलाएगा mid area और ये हमारा किलाएगा header और ये navigation bar ठीके जनाब इसके जितने images है ना वह आप description जरूर देखिएगा उसके अंदर आपको description में तमाम images मिल जाएगे उसको download कर देगा दूसरी बात है मैं आपको कराऊंगा elementor पर काम जो इस वक्त सबसे recent है 2023 का ठीके जी तो ये हम बनाएंगे ऐसी website आई जनाब start करते हैं तो जनाब website बनाने से पहले हमें चाहिए क्यादत hosting और hosting इस वक्त आपके सामने हैं और ये hosting किलाती है infinity free ठीके अगर आपके पास अभी समझें कि पैसे नहीं है कि आप hosting खरेते हैं तो आप फ्री में भी काम कर सकते हैं और फ्री में hosting पे आप अपनी website अपलोड कर सकते हैं ठीक है क्योंकि बिल्कुल free इसमें आपको कोई पैसा नहीं लगे गा ठीक है और सबसे मज़े की बात ही ये WordPress की hosting भी सपोर्ट करती ठीक है और स्पीड बीब्स की बहुत अच्छी है ठीक है ना तो हम अपनी website को बनाएंगे इस पूरी फ्री hosting के अंदर ठीक है अच्छा इस फ्री hosting में ऐसा नहीं कि आपकी website का नाम आ जाएगा इसमें ये अपना नाम देंगे और आपका साथ में नाम मिला के देंगे ताकि कि ये कुछ तो रखेंगे ना अपना समझ आरी तो जैसे कि आप कोई भी नाम रखेंगे जैसे कोई आप जिम की वेबसाइट बना रहे हैं तो आप जिम लिखेंगे बट डॉट कोई और नाम इसकी company का होगा और फिर वेबसाइट इस तरह का डूमें नेम बनेगा ठीक है म अगर मैजिक एक मेरा चैनल भी है अगर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप चेक कर लिजएगा अच्छा डिस्क्रिप्शन के अंदर इसके इमेजिस वगरा भी होंगे तो वेबसाइट के तो वो जरूर वहां से उठा लिएगा और शारुख मैजिक मेरे को चैनल है वह भी जूरूर विजिट किजेगा आपको बहुत मदाएगा ठीक है यहां पर पासफट भी डाल सकते हैं करें अच्छा अब क्या हुआ कि आपको एक मेल भीजेगा आपकी इमेल एड्रेस पर ठीक है अच्छा यह कह रहा है यह विंटर कॉमनली यूस पासवर्ड तो पासवर्ड थोड़ से स्ट्रॉंग रखें तो कोई लंबा पासवर्ड कापिटिलाइज यह हो और से तरीके से चीज़ों और साथ में नंबर भी तो कोई बड़ा पासवर्ड रखता हूँ अबस पासवर्ड में समेशना के साइन अप करें फाइर हाइड्रेंट और सही वेरिफाइए करें और स्ट्राप को एक इमेल भीजिए आपके इमेल अडर्रस पर जिसका नाम है शारुक्माजिक डाट कॉम ठीक है मेरे इमेल अडरस है यहां पर माँगा कि देखूंगा यहां पर मैं किस जगह पर इमेल आई नहीं इसको रिफ्रेश कर देंगे एक दफ़ा ताके पता चल आई नहीं तो जब आप यह देखें इनिफनेटी पर लिखा वा आगिया कि इस पर आपने क्लिक करा वेरिफाइए मेल उस पर क्लिक करेंगे और यह ओपन हो जाएगा यह आगी आपका अकाउंट ठीके इसको एग्री करके यहां सब अपना अकाउंट बनाएंगे पहले यह पर आपने डोमेंट एक्स्टेंशन तो आरफ जीडी ले लिया मैंने जिम डॉट आरफ जीडी चैक अबलेबिलिटी की है के नहीं है अगर नहीं होगा तो बोलेगा नहीं यह डूमेंगे नहीं मिलेगा आपको तो स्लेक्टिड डूमेंट इस अलड़ी तो फ़लान तो फ् है कि हमें मिल गया है अब हम इसका अकाउंट देदें वेफसाइट का तो हमने देदिया जिम साइट के के अकाउंट का पासवर्ट भी देदें कि क्रियेट अकाउंट दुबारा से इसको करना पड़ेगा आपको ऐसको फिनिश होगे चाहे तो फिनिश करते हैं चाहे जाए मैंने फिनिश करके अब करूँगा तो यह आपको डिरेट कि इस चाहे आपको प्रोफ की जाए गए तो धेंक्स नाओ लोड टिक जना आपकी पैनल लोड हो रहा है कि यह आपके सामना आगिया अब हम क्या करेंगे सिंपल लीचा आएंगे यहां पर सौफ्ट क्लाउस एप इंस्टॉलर इस पर क्लिक करूंगा मैं ठीक है और यहां से लूगा मैं वर्ट प्रेस अच्छा यह अभी भी बनाएना तो यहां पर 20 मिनिट का वेट दे रहा है तो थोड़ी दे रुकिएगा अच्छा बीस मिनिट के बाद जब मैंने पेज को रिफ्रेश करा तो मेरा सामने जो पेज आया वो कुछ इस तरीके से होगा ठीक है तो आपने सेंपल इंस्टॉल पर क लिखना चाहरे हैं तो वह भी आप लिख सकते हैं फिलाल मैंने यहीं रखा है तो यहां से मैंने कोई थीम लेना चाहिए तो जरूरी ले लिजेगा ठीक है तो थोड़ा स्लू चल रहा है ठीक है अगर फासर वर होगा तो बहुत तीन से लिग और फॉरन की फॉरन कि फॉरन बाद जो इस्क्रीन आईगी वह इस तरी के सोगी यहां पर लिखा हुआ है कि वेबसाइट देखना चाहरे है लोगन होना चाहरे डैशबूर्ट पर लोगन हो गया और अगली जो स्क्रीन आएगी वह आपकी आईगी डैशबूर्ट पर ठीक है तो एक दफार रि करेंगे वह हम करेंगे थीम इंस्टॉल थीम क्या होती है पहला सवाल ही सबसे ही उड़ी आता है कि अगर आपने मेरे पहली वीडियो चेक करी होगी लिंक मैं डिस्क्रीप्शन में भी दे दूंग और काट के अंदर भी एट कर दूंगा उसमें भी समझ मा आजएगा वैसे खाना है ठीक है और अच्छा मतलब टीस्ट आजएगा तो इसी तरीकी से बनी बनाई डिजाइन होता है उसके अंदर आपने सिफ एडिट करना होता है जबी वर्डप्रेस बहुत मशूर है क्योंकि उसके बनी बनाई चीज़ें मिल लाती है और सिंपर आप इसको एडिट क क्लिक करो मेरे काविल दोस्ति यहां पर देखेंगे यहां पर तीन चार आ रहे है कि एक्टिफ ट्वंटी ट्री ट्वंटी ट्वंटी वन ट्वंटी टीट टूंटी टू यह तीन दीम इसके अंदर बाइड डॉफॉल्ट है हो सकता है कि आप की पास कोई और और आएंगे तो आपके सामने जो वर्जन आ रहा होगा 6.2.2 वर्जन इस वक्त सबसे लेटेस वर्जन है अच्छा एक चीज़ और हो सकता है आगे आपके पास नया अपडेट वर्जन आजये 7 आजये 8 आजये 9 आजये वर्जों मैं सिखा रहा हूं उससे जादा उपर काम नहीं होता है कोई भी वर्जन आजया है भाई कांटे चमच जितने भी अफडेट हो जाए खाना तो चमच सही है और कांटों सही है ना मूह महीं लेंगे ना चमच या नाक में डाल देंगे चमच को नहीं ना भाई तो यह वर्जन वहला से कुछ भी हो जाते सिब एक तो यहां पर तो यहां सर्च कर लेंगे लिख के यह सबसे थी मैं मुझे लगता है ठेके आप नसम स्टॉल करें अभी इंज्टॉल हो रहा आप यह सथा रहे हैं अच्छा जैसे के आप ने देखा यह इसट ऑल हो चुकी है उस जी अब आपने करना आपने सिंपल ऐट्ट क किलिक करना तो इती मिंद्ट के पास एक्टिवेट हो जाएगी जैसे कि देख सकता प्याइक्ट हो गई है ठीके बाकी चाहिए ता प्लिट कर देंख कि किस की जुरत नहीं थे नेक्स्ट लेस्टन है उसके अंदर हमने अलीमेंटर स्टॉल करना है अलीमेंटर पर मैं पहले वीडीयो बना कुछ हुआ प्रक्रि बाशालिक्तर बहुत असान है इस यह यह हां जो यह फेद हमारी थीक्स इलिवेंटर जो है इक ड्राइड ड्रॉप ऑप्शन ए जस लाइक इसको तरह समझ लें कि आपने क्हाना खाना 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 तो आप आँगे दाल चावल आप आट से भी खा सकते तो काम आपका तो और आपको आहसान करता है मतलustain किसी chtप काम करें कंपलीट कर देता यृजी ताकि समझने में असान है फिर सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करना आपकी वेबसाइब और तो यह हम काम करताय है सिंसर्स काम Tiger crack फ्लेगिन फाल एडिटर आपने प्लगिन प्लेगिन प्लगिन प्लेगिन प्लिक करते हैं अगर करने को कह रहें कि इस पर क्लिक करेंगे तो अभी तो एक्टिवेट नहीं तो पर क्लिक करके सब को स्लेट करते हैं ठीक है और अगर यह एक्टिवेट हो तो इसको डियक्टिवेट करके अपलाई कर देंगे तो डियक्टिवेट होगा उसके बाद दुबारा आप इस पर क्लिक करेंगे ठीक है और उसको करेंगे डिलीट और करेंगे अपलाई इस एक दफ कर लोगा ह Pray धो होता है ठीक है अब आप करेंगे अब हमें pride करना है ठीकर कर अगर पापल्र पर जाएंगे खोलेँ सब्सक्रानिशे करेंगे ठीकरल थेके लिएक रहा हां तो आप- इहीं पर क्लिक कर सकते हैं एल इंट इंट इंटर इंटर मारें यह आपका फहला आगा ठीकि और भी ऑप्शन आ जाएंगे बड़ आपने यह देख ने यह हो ठीकिए और यह आपने इंस्टॉल करना है अच्छा जी अब हम इसको इसको सेट अप करना होगा तो चलते हैं वैसे तो जब सेट आप इसको है कि फिल्व हम उसको देखेंगे करना का है और जैसे कि अपको लग रहा है कि एक्टिवेट पर क्लिक करना है तो मेरे कापिल दोस्तों आप सकते हैं जैसे इसे मना क्लिक कर आ यह मूव होके आगे हमारे अलेमेंटर के ऑप्शन पर अच्छा जी यहां पर स्टॉल हो चुक है जब मैं आपके गवाबत हो सकता था कि स्क्रीन आती है जिसके दिर चार पॉंच ऑप्शन होते हैं और यह वह आप्शन देता है कि अपनी अपको सेटिंग कर सकते हैं वह आप सब्सक्राइब करने के बाद यहां पर कुछ ऑप्शन दे रहा है कि अब करना है कि हमने पीज बनाना है उसके बाद हम एलेमेंटर के अंदर जाएंगे और वहां से हम उसके अंदर सेट को बिल्ड करना स्टार्ट करेंगे तो यहां पेच्ट लगा कि स्कॉम करते हैं अपनी मरजिस इंसट करेंगे आपने आपने और नियुप करा एड नियु करा चुरूंड करूंगा तो मेरे यहां पर सामने एक ऑप्शन कुल लियागा यहां से क्रॉस पे क्लिक प्रस्ट करें तो इस पर करेंगे यह सट्राइब करेंगे यह वर्डप्रेस के सट्टिंग है फिलाल हम वर्डप्रेस की सैटिंग लेते वे चलते हैं ठीक है और उसको देखते हैं कि अब प्या करेंगे आपके आपनी हापी फुल विट से होगा कि जो भी पेंज हो वो फोल हो चीज में बॉटर से लग जाएंगे ठीक है बौटर में स्पेस कवा को स्पेस थे प्रेसफ नहीं होगा किब आगे बताऊंगा अचा üç में आशन बन कर आए कि तो वर्डप्रेस की तो यहां पर बहुत सार ओप्शन आ रहे हैं ठीक है बॉक्स टेंट फुल विद है यहां से हम पहली सेटिंग लेंगे बोलेंगे हम फुल विद स्ट्रेच यह जूरूर लिजेगा ठीक है अब यह क्या है यह लिखा यह आगी आके मैं आपको डिटेल से बताऊंगा बस इतना समझ लिए जो टेक्स्ट होगा फुल भी दोगा मतलब जो इतना भी कंटेंट होगा फुल भी दोगा अच्छे उसके बाद आते हैं और यह लिखावे लेफ साइड बार राइट साइड बार कस्तमाइज सेटिंग और लिखा नो साइड बार पर जरूर क कुछ भी नहीं चाहिए फिलाल हमें यह क्या यह भी मापको आगे बताऊंगा अब यहां पर लिखावेट इस पर क्लिक करेंगे डिसिवल अलिमेंट्स पाके डिजिवल अड़ेटर करेंगे ठीके यह क्या है कि जो हैडर है या आटमेट है बाइड डिफॉल लेगा और दालनी चाहिए है आप हम करेंगे इसको पबलिश और दोबार पबलिश पर क्लिक करेंगे यह पीज अपका पबलिश लिखाव भी आगी लेबसाइट पे पर प्रश करने क्लिक करना है एडिट विलेमेंटर पर जैसे आप एडिट विट डियमेंटर पर अगली पियूरी ट अब इसके अंदर दू-चार option उन्होंने add करें एक तो AI का है और एक container का है ठीक है container का मैं आपको बताता हूं कि कहां से open होता है उसको कहां से utilize कर सकते हैं ठीक है तो फिलार इसको मैं यहां से कट करते तो अभी continue नहीं करता है इसको मैं ठीक है उसके बाद इससे लिखा रहा है अपके सामने आगे आपने इस पर क्लिक करना है उसके बाद यह आपको एक विंडोस पर लेकिए आता है बड़ इससे पहले मैं आपको चीज़ बताता रहा हूं देखें यहां पे कुछ आप सब्सक्राइब करना है तो यहां पर कुछ आपको लिखेंगे यहां पर लिखा है यहां पर लिखा है फ्लैक्स बॉक्स कंटेनर ठीक ही डिफॉल्ट है आपने इसको एक्टिफ पर क्लिक करना है ठीक है और अब आप करेंगे इसको सेफ चेंजिस ठीक है यह दिखेंगे ग्रीन हो गया बाकी भी ग्रीन हो चुके हैं ठीक है और भी बहुत सार आप्शन है बट फिलालमस में नहीं जाएंगे ठीक हम दुबारा इस पर आते हैं अब हम करते हैं स्पेच को रिफ्रेश और आप सब्सक्राइब करें जो च्छोटी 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 बॉक्स बने आ रहे हैं ले आउट बेसिक प्रो सब्सक्राइब अब इसकर फेकें और उसकंदर बनना स्टार्ट जाएंगे और इसक तरहीं हम पूरी सप्रेट करते हैं कि अच्छा अब ऐसा है कि जिसे के बेसिक बेसिक जिसे का मतलब यह जिर्नली यूदो भी तीछ पर अब से यहां पर बना इसकंदर में उप्शन स्रक अब मेरे काबिल दोस्तों बला शारुफ भे मुझे बाप बताएं कि अगर मुझे इसको टेक्स को कलर चेंज करना हो तो क्या करना होगा बहुत असान है ठीक है दिखो सबसे बले तो कुछ चीजे समझें करेंगे अगर हम पैंसल पर क्लिक करेंगे तो हम उसको एडिट कर सकते हैं यहां से मैं इमेज को ब्लाएं कि इस तरीके से अगर मैं यहां क्लिक करूंगा उपर तो मैंने जो कंटेनर है उसके उप्षन को लाइए तो इमेज के ऑप्षन खुलेंगे जो मैंने ऐलेमेंट डालाऊगा उसके उप्षन और अगर मैंने उपर क्लिक करा तो मेरे पास option खुलेंगे उस container के जिसके अंदर ये image है हो सकता है उमीद करता हूँ आपको select समझ मा आगया होगा ठीक है इसको delete करना तो right click करके delete कर देंगे चीज़ दिलिट हुआगी ठीक है अच्छा हम container के अंदर container भी डाल सकते हैं मैं इस container के इंदर container डाल दिया ठीक है और इस पर दुबारा क्लिक करके कहां पर मैंने फैरिंग डाल दी त्यक्ति अब क्या होगा गोर से देखें मैं pencil पर क्लिक कर रहा हूं तो यह हमारी container रहे है उसकी ऑर यह और यह चाँ अब तो और सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आप के बार नया वरजन है जैसे के आपको नय वरिजन अभी इंस्टाल करके दिखाया लगी तो यहां पर कुछ इस तरह की option add कर दिए गए के जानल हैका मैं आपको बाद ने बताँ हूंगा यानि मैं बता है यगा सबिस्थर सब्सक्राइश यूबने के बाद दूबार हा इसको dr siapdhah is यह कई अचे insects when करने के बाद मैं दूबार इस अंदर क्लिक करा मत बाइब attendantpaced अगर आप इसके अपने चाइड कंटेनर डालना चाह रहो मतलब बच्चे कंटेनर तो इसके अंदर यह डालो एक ठीक है यह पापा के अंदर बेटा कंटेनर है तो इसी तरीके से यहाँ पर योई कंटेनर अगर आप क्लिक करते हैं तो देखेंज एक कंटेनर बहला कंटेनर दूसरा चाइड्स कंटेनर और मेंं कंटेनर यह हुए घंग हम काम करने दो पर ठिक है इसको आप फर्स करें जह प्रक्षिए हैं पापा पर तरहाँ पर कुछ आपस्षन आ जाते ह तो अब लेफ्ट तो राइट है अगर मैं इसको इसको क्लिक करूं तो क्या होगा यह उलट हो जाएगा मतलब टैक्स जिदर आ रहा है टैक्स इदर चले और बटन यहां लेफ साइट पर जाएगा और से देखेगा हो गया इसको दुबारा लेफ साइट पर कर दें अगर अपन डाउन करना है तो टैक्स उपर चले जाएगा और बटन निशाय जाएगा इस तरह करेंगे तो बटन ऊपर चले आगा टैक्स निशाय जाएगा अच्छा जी इसी तरीके से अगर हम एक अलिमेंट और एड कर दें इसके क्लिक कर आज तो आइकन आटोमेट कंटेनर के अंदर अपना इसके परफ़asında to नहीं क्लिक करता है नहीं काम करते हम यह लेते हैं एक और राइट क्लिक करके ऴ्याइब कर सकते है तो हमने क्या कर रहे हैं एक दो तीन, तीन कंटेनर हम ने आप एड़ कर दिये एक में हमने अधिन डाली एक में हमने डाला बटन तीसरे में हमनें डाला आइकन अब जनाब करना है क्या है गोर से देखिए कि ओपर मैंने स्लट करा एडिट कंटेनर को ये लेफ्ट वराइट है ये टॉप वाटम है तो देख रहे हैं एक दो तीम ये डिरेक्शन इसलिए यूज होती है और ये बहुत ही हमारे लिए आसानी के लिए दे दिया गया इन्हों नीता पहले हमें खुत कर सकते हैं चीजाण में फक्रीदे करते हैं डाउन चीजान करते हैं और यहांसे तूंड टूप कर आते हैं चीके और यहां से डलते हैं इमेच फिर इस हेंडिंग के अंदर लफ साट वाले कंटेनर के अंधर हम टैक्स डडलते हैं तो यहाँ पे अगिया होता है और यह काम करते हैं साथ में बटन भी देता है है बटन उठाके आपने इसके नीचे छोड़ दिया तो टैक्स अगई टेक्स आई और मैं आपडेट करना बहुत जुरूरी है अगर अपडेट करेंगे नहीं तो यह सेव नहीं होगा अच्छा यहां पर राये सरवर क्योंकि यह फिरी साइड है तो इसमें आ सकता है कभी तो टेंशन की जुरूरा ने देखिए हो गया ठीकिन अपडेट पर अपने क्लिक करते हैं और यह प्रिवी चला तो यह आपके सामने आगई आपकी बेसिक साइट और कुछ भी नहीं इसके अंदर बट फिर भी फरस्टाम आपने अपनी बेसिक साइट देख ली ठीकिए यहां पर नाम लिखा रहे हों मैं ब्लॉप फला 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 यह आपका सिदात पर इमेज है यह है आदिंग है यह टेक्स और यह बटन है अब हम इनको थोड़ा सा खुबसुरत करते हैं फिलाल थोड़ा काम और बाकी इसको क्लोश करें यहां से हम करेंगे कि दो यहाँ करना है तो चैंज करके भी हो सकते हैं फ्लोट है यहां तो और देख लेंकर समझ में आ रहे हैं यह क्लिक कर लें ओपिन कर लें और स्लैट कर लें तो यह यहां पर आ जागी अच्छा यह तमाम इमेडी समयना आपको दीवी होंगी ठीक है डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कि जाएगा उसके अंदर एक फोल्डर होगा जहां साथ यह लिए तो अपनी मर्जी से में चेंज कर सकते हैं चाहे तो यह रख लें चाहिए रख लें ठीक है जो दिल कर आपको भी इमेज रख ली जाएगा अच्छा अब मुझे पूरा इसका बैक्राउंड जो है कि टेक्स्ट ब्लू है मुझे इसका टेक्स वाइट करना है तो हैं तो बहुत असान-सान केलते हैं ठीक है अभी हमें एडवास नहीं जाना हमें बहुत इजी तरीकी से बनाने ही वेबसाइट तो हम इसके उपर क्लिक करेंगे सिंपल ठीक है यहां पे एक क्लासिक आप्शन आ रहा होगा स्टाइल के अंदर होगा अब अगर सके अंदर हो अब इसके नहीं मुझे फॉंट स्टाइल भी चेंज करना है तो टाइपोग्राफिय में होंगा और यहां से जो आचकिल फॉंट चला है वह है पॉपिंस ठीक है मैंने पॉपिंस ले लिया और फॉंट लेने के बाद यहां पर साइज आ रहा है वेट वेट मैंने करा 900 ब्ल सब्सक्राइब करते हैं और कंटेंट पर आता हूं यहां लिख देता है टेक्स्ट बिल्ड बॉड़ी माइंड और सुर्ण तो इस पर काम करते हैं इसको यहां लगाते हैं ठीकिए अभी आप देख रहे हैं यह सब कुछ कैप्स मैं कुछ लोवर में ठीकि इन सब को क्यापिटल कर देता है स्टाइल समाथ ठीकिए टापोग्राफिय माथ जी के स्टाइल यहां पर आ रहा होगा और सौरी इस को आप परने कर दिया तो यह तमाम कैपिटल में हो जाए गाए ठीक है ट्रांसफॉम कहां पाएंगे स्टाइल के अंदर टैपोग्राफिक के अंदर ट्रांसफॉम के अंदर को कर देंगे अपरकेस उसके बाद बार यह जनाब इस फॉन्ट की ठीक है के पैंसल पर क्लिक करें स्टाइल पर यहां साइस यूज्वल इसका कलर वाइट कर देजगा ताकि दिखे और पिके और को कर देंगे अपडेट एक तो यहां से अपडेट हो गया अब हम इसको भी मॉंटेसरेट कर देते है है एक तो मुझे इस फॉन्ट का साइज बढ़ा करना है ठीक है तो मैं पैंसल पर क्लिक करूंगा स्टाइल पर हूंगा और टैप ग्राफी पर आगे इसका साइज बढ़ा कर देता हूं अपने इसाब से लाइक फिफ्टी एडेस को मैं कर देता हूं 55 ठीक है अब जो बटन है कि है इस बटन पर क्लिक करके में इसका फोड़ी से शेप चेंज खरता हूं तो मैं एडवांस में आता हूं ठीक है और तो प्लिफ्ट स्टाइल पर हैं एक चीज़ में आपको बता दूंग जब सब सब यहाज़ेंद चेंज करूंगा कर देब अने जी इच्छा लग रहा है तो यह हमने ले लिए हैं अब यहां पर पेडिंग लिखा हुए इसको हमने कर दिया फिफ्टी कि वह जाद हो गया हम इसको जीरो करते हैं तो इस तरह हो गया और देखें एक चीज में आपको बताता है पहली बात होती गया पैडिंग में डिटेल से अगर बताऊंगा तो आपकी समझ में टाइम बहुत जादा लगए ठीक है तो मैं इसको सिंपल इतना बताता हूं पैडिंग होता है कि अगर मैं इसका लिंक हटा दूं और लेफ्ट से को कर दूं तो देखने हैं लेफ टेक्स हमारे सेंटर में ही और यह अंदर से बढ़ाओ के फैल रहा है कि इसको मैं कभी किसी दिन डिटेल से बताऊंगा फिलाल अभी समें डिटेल में नहीं आते जितना मैं कर रहा हूं सिवाप उतना की जएगा ठीक है टॉप समने सको 20 कर दिया बॉ दूप दो निंवी गतर्याइ से बंठ कर दीजेगा प्रिवी चेंच पर कलिक करें आइं कि ते टीक है ज्योवार रहा है कि है उसको में नहीं चीजें करा तो तो इसको ऑनव करता हूं और'm करता हूं developer को आप यहां पे क्लिक किक देगा कंटेशनर में और लाइन आइटम लिखा वा रहा होगा इसको कर दें सेंटर तो टैक्स आपका इसके विल्कुल सेंटर माईगा यह यह बहुत साइच चीज़ें हैं बट फिलाहल जो मैं करना आप वो कीज़ेगा ठीक है उसके बाद हम दुबारा बॉतन पर आते हैं बॉडर ले डिस्क तर्कल होगा तो यह बाूडर्वज जो होता है किनारे टिक कैसे इसके बटा यह किनारे अंगन में हो गाए ठीक है अब इसका मैं से लिंक हटां तो-लिंक ठनाने से क्या होताए एक होगा एक जगह से कर बहुंगा जैसे कर मैं इसको कर दूं राइट से 50 तो भी देख सकते हैं कि राइट से ये टॉप राइट टॉप से कर्व होगी और बोटम से 50 तो ये इस तरह होगी ठीक है फिलहाल मैं इसको लिंक लगा के 30 कर देता हूं और अब मुझे एक और बटन चाहिए अब एक और मुझे अगर बटन चाहिए और इसको बिल्कुल बराबर मैं चाहिए तो मैं राइट क्लिक करके डूबलिकेट बटन करूँगा तो अब देख सकते हैं कि बडराबर में तो आई नहीं तो नहीं चाहिए अब क्या हो अ रहे यार यहां पर इक हमें चीज़ करनी है वह यह हम करें डिलीट यहाँ सब कंटेनर उठाके डालेंगे यहां पे बटन के उपर और इसको उठाके हम डाल देंगे यहां यहाँ पर आया और इसकी यह राइट क्लिक कर के डुप्लीगेट कर दिया ये दो बटन एक ही कंटेनर आ गाया तो फिलाल अभी नहीं करें क्यूंकि मैं पर इसका डूबलिकेट करें एक ही कंटेनर इसका बटन है अब हमने एक चीश करने ही अभी नॉर्मल पर करसा रहा हूं तो फिंगर तो बनी आ रहे हैं बट जिब इसमा फिंगर रत तो यह मूव तो हवार एक option होता है देखें यहां नॉर्मल में मौझूद हूं स्टाइल के अंदर मैं हवर पर आया ठीक है और मैंने बुला कि background color change हो जाए जब मैं इस पर करसर क्या हो जाए डार्क तो मैं यहां से ले लूँगा यह कि अगर पाइंगे सुरी कलर पापने क्लिक कर रहा है यहां से लिए हावर पर मैंने इसको थोड़ा सब्धेश्य रहे हैं तो देखें कलर चेंज हो रहा है तो तो हमने इसको शार्प कर देता हूं ठीक है तो हमने इसका इसका है जब मैं करसर रख रहा हूं तो इसको हटा दीजेगा तो इस पर क्लियर कर दें तो आप देख सकते हैं यह कलर रहा है तो इसको अपडेट कर दें अब मैं इसकी डूब्लिकेट बनाऊंगा कि ऑश्री इसकी निए पैंसिल पर क्लिक करके डूब्लिकेट करूंगा चिके और यह लेफ्ट दोनों नीचे आ रहे हैं को मसलेगी बात नहीं कंटेनर पर क्लिक करके इसको आप कर दें रॉव होरिजन्टल तो दोनों एक उसमें आगे दिकालर मैं तोटास इसका फिर चेंज करूंगा मुझे लगता सका कलर राटी उन्हें चाहिए पर डार्क इसका इसका कलर मुझे थोड़ा सा डार्क रहा है ठीक है और और आप कर आए इसको तोड़ा सा लाइट रख रहा है कि अधिक है यह देखें आप राइट क्लिक करके कॉपी करूंगा पेस्ट स्टाइल कर दूंगा तो क्या हुआ कि यही स्टाइल इसके अंदर पेस्ट हो गया इसको अप्डेट कर दें और यहां से प्रिवियू ले ले जवर्दस्त हो यह वैतरी अब मैं इसको बंद करता हूं यहां पर आता हूं अच्छा जब आपने इसका प्रिवियू देखा था तो आपने देखाऊ गई बहुत अंदर की साइट पर मैं थोड़ता इसको इसकी विद बढ़ाना चाहता हूं पूरे पेज़ की खाली इसकी इतने इसी कि तो मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहां से कर दूंगा बॉक्स से ले आउट के अंदर आगे कंटेंट बॉक्स हो आवा इसको फुल विद कर दें तेक है आपने इसको फुल विद करा तो आप डेट करा और प्रिवी चेक कर लें इसको फुल विद करते हैं तो यह बीच में आगया सट हो गया ठीक है और प्रिवी चेक करें तो सब्सक्राइब यह यह थोड़ा सा टिकी पार्ट यह एक बहुत बड़ी सैटिंग बड़ी में आपको बाद मैं कंप्लेटली विताओंगा अभी के लिए आप यह करना है कि मैं ड़ेता का याव चाने के पूरी वैपसाइब कलर में बना रहे जाना तो मैं चानवा पूरी वेसे में अग्लेक एक बैंद आकर ब्लिक करेंकर तो यहां डाहिए करें लिएक क्लासिक पर क्लिक करके बेक्गराउंड ले लेंगे बिलकुल ब्लैक तिके यहां क्लिक करें अपडेट करें और पीचा जाएं लोज़ाज जैंग अजी के अपडेट होगा दोबारे अचिक अच्छा खेंग प्रिव्यू करें ओके बैक्तरी नोगिया सबर दस्त तक अगर आ तो अप्डेट कर दें अच्छा इसके लाव एक सेटिंग और है यहां पर आपने इस कंटेनर पर क्लिक करा तो इसके विदारी इसको थोड़ा आप चोटा कर लेंगे करें इतना काफी मेरे साथ ठीक है इसको अप्डेट कर दें अभी आटोमेटिक यहां पर रिफ्रेश्च हो जाएगा के लिए और इसको ठाके आप यहां से ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे थोड़ा सा स्पेज दे सकते हैं तो यह कुछ ट्रिप्स और ट्रिक्स हैं एक यह आप अपन अप्रोड़ी से देख सकते हैं कि किस तरह क्या अच्छा लगी इसको थोड़त और अदर की साट पर कलिया इसको बंद करके भी चेक कर सकते हैं कि कैसा लग रहा है ठीक है अपडेट करें अच्छा जी अब इसके दर्हाम एक बैक्ग्राउंड देना है जो हमारा पूरा डिजाइन हीरो सेक्षन इलाता ही जो उपर का सेक्षन होता है ये असल में हीरो सेक्षन प्लाता है ठीक है अब इसके दरह में लड़का-लडगी की फीच्चा पिछ थोड़ से पिक्चर देनी तो मैं इस पर क्लिक करूंगा और इसको उपन करता हूं और इसको अब यहां पर देखें पिक्चर तो आगे बड़े इशू भी आ रहा है इशू क्या मैं आपको बताता हूं अपडेट करें और इसको प्रिवियू करें पिक्चर आगे इमेज आगे बड़ इमेज जो है साइड उससे कटावार है तो दो तीन चीज़ा भी आपने करनी है ठीक है थोड़ सी एक दो डिफॉल्ट सेटिंग भी करनी है सबस्क्राइब तो ऊपर आजाएं आप यहां पर ठीक है लियाउट पर है इसको करते हैं आप बॉक्स ठीक है इसको कर दी आपने बॉक्स यह आपकी वीदारी इसको आपने छेड़ा नहीं है चाहे तो छिड़ेंगे तो देख रहें इस तरह होगा ठीक है पसे जनाब इसक इसको सेंटर सेंटर कीजिएगा तक कि थोड़ से उपर आजए कि यह वाल पेपर इतना बड़ा है ठीक है अच्छा रिपीट इसको करेंगे नो रिपीट और डिस्पले साइस कर देंगे कवर तो कवर से हुगा कई आटोमेटिक इसको मैं बहुत ही आसान भाशन में बता द सक्षन अपका कंप्लीट होगे है अच्छा जिब करना है कि अपने के सिंपल अभी हमें ने लगई और इंसेट करना क्योंकि मुझे उपर मैन्यू बार बनाना है क्योंकि यहां पर मैन्यू भी लाने तो वैसा तो बहुत सार अप्शन है मैं आपको प्लैगिन के जरी बताय और सिंपल यहां पर बहुत सारे LauraườiQue respond करना है और इस्टॉ Alan के वाथ सिंपल एक्टिफ करना है थी इस्टॉल रहाए यह डूस चिरहां कि अच्छा जी एलेमेंटर किट आ गया ठीक है और यह लिखाव है अलेमेंटर किट पर यहां पर क्लिक किजेगा अच्छा यह फ्री वर्जन प्रीमियम वर्जन नहीं तो उस बात कभी ख्याल किजेगा अब यहां पर तीन आप्शन आ रहे हैं बैसिक एडवांस कस्टम आपने क्लिक करना एक ए और दम करना शेख करना है और नैक्स अस्टेप बोर्ण है अच्छा जी अब हमें मैंडाना है मैन्यू ट्यके से साइट तो देख ली होगी इसके ज़रा सा दुबारा देखें जागे अब इसके उपर टॉप पर मेनू लगाने तो उसके हम क्या करेंगे सबसे पहले हैडर बनाएंगे जो इन्स्टार्ट होता है इंस्टॉल लता है तो इसके अधर फूटर का अप्शन आता है ठीके तो मैं है यहां से मैं टाटल दूँगा सको हैड़ टाप पर देना है और इंटाइर साइट पर देना है और इसको एक्टिवेट भी कर दीजिएगा और सेफ चैंजिस अगर कुछी समझ में ना आया है तो टेंशन नहीं लिजेगा पर जैसा मैं कर रहा हूं वैसे करता रहीजेगा है अब यह आगया अब आप करेंगे एड़ेट आपने क्लिक करा है ठीक है मैं दुबारा बता रहा हूं आपको टैटल में हैडर देना है है इसको एक्टिवेट करना और स्थे चैंज यहां तक क्लियर होगा एकिनन आप लोगों को ठीक है जरबंद यहां से क्लोज कर दीज Kerry के अंदर में दूशने डालूँंगा स्वर्य मतलब जो है तो मैंने के ब्शárias की डालूगा ठीक है तो यहां पर मैं कलिक करके इस पर क्लिक करता एक इस जगह में है लोगों डालूआ जाओ क्लान होगा मैन्यू झायकता करके मैने इमेज उठा इसके इंदर डाल दिया कर सकते हैं अपने हिसाब से और कस्टम करें इसको ठीके और सको देदें आपने 150 अप्लाई करा थीकिए हईट शोड़ दीजिए गा मैंने स्को तो तो देकर देखा सभी लगा रहा कौन सा यह सब अब यहां पर मेन्यू बनाना है तो मेन्यू के लिए आप क्या करेंगे यहां सर्च वार पर आना है लिक्तना नेफ मेनिके निविगेशन यहां पर आपके पास दूप्षयन आगए नेव मेन्यू और एक अलमेंटर किट मैंनियू टिकर यहां पर लगा यह प्रोक है ठीकिए यह कर सकते हो तो आप यह यह यहां पर रखें और स्लेक्ट मैन्यू क जाने हों का अभी हमें और भी औप्षन यानि और भी हमें पेज क्रिएट करने दुबारा हुम पर आ यहां पर चीकर करें इस पाएंगे अल पेज़िस अब यहां पर में चार पांच पेज क्रेट करने राइट क्लिक किजिएगा एड नियू पे ऑपन नियू टैप किक अभूरु ऑफ कि के अठीमने का नाम दिदिया अब यहां तुर्ण को कि इसको अपनीा ये अपनीदियाग में फसुलिएगा पूरण में जीचे इसको प्वभलिष कर हाँ प्वभल में एक पुब्लिच हुए है यहां पर डिऊपन टीजिएगा ओपन लिंक लंक को कि सपाय स्कोंधिया अपने सर्वेश जीज़ मिंपिलिश फबलेश को फिरतक्राईड की लिडीविटेप समय समस्लें उडलिज यहां पर हम धेते हैं शॉप फबलिश षिराट-कलिक और लिलिका निडियो टैप इसको करते यहां पर हम देदेंगे वीडियो तो लिखा नहीं है कि वीडियो पब्लेश पब्लेश और राट क्लिक करके आखरी ऑप्शन एक आखरे पेज करेट कर रहे हैं इसका देदेंगे हम कॉंटक्ट है पब्लेश पब्लेश टृपिटक है अब यहां पर आपके सांने और एक पेश उआभकों आधे इसको क्लोस करें अब हमें अब इनि पेस को मेनियू के अन। इंदर मेन염र्ण होके बहाए एक मेनी 1941 के इसके अंदर यह तो यहां déjà तो मैनिट मैन्यो कि मेनियू का यह सेक्शन खुलेगा तेकि जैसे जैसे मैं करता है जाहों त्वहां पर रमट डालीगा हमने डालना है मेन्यू में होम अबाउट कॉंटेक्ट सर्वेश शॉप विडियोज होम हमें या लड़ वाला लेट्टु मेन्यू अब आपने देखने कि क्या इसकी सूरत सही है मतलब यह इस तरहां यह मतलब आपने जिस तरतीब में लाना उसको लिए तो होम फोड़ा आप ऊपर रखलें अब और सही है कॉंटेक्ट को नीचे रख लें ठीक है शॉप वीडियोज कॉंटेक्ट ठीक होम अब और सर्वेश विडियो पंटक्ट सभी आपने सेव मेन्यू कर अब यहां पर पीछ पाए यहां पर तो आये नहीं कोई मसले की बात नहीं भाई रिफ्रेश्ट करो पेच को पेच को रिफ्रेश करोगे जब यह तो आएगा तो मेरे काविल करके अब तो आपको बता है स्टाइल मेंगे और यहां पर मैन्यू इटम स्टाइल है तो बलैक हो आए या कोई भी किलर अगर हो तो आपने आप सिंपल वाइट कर देना है ठीक है फिर कंटेंट में आके यह लेफ्ट हुआ हुआ है मैनो पोजिशन आपने इसको राइट कर द हो कि मैं जब इस पर करसा रखों तो इसका कलर भी चेंज जो स्टाइल पाप आएंगे ठीक है जो मैन्यू आइटम आ रहा है ठीक है अवर पर आके गिरे हुआ हुआ है इसको आपने राइट कर दिया तो अब क्या होगा कि जब इस पर करसा रखेंगे तो यह राइड होगा तो मुक्तलिफ रहेगा राइट वाकि सब रहेंगे ताकि पता चले कि अभी मैं आप आउट सेक्शन पर मौझ दूँ तो अपडेट कर दें इसको ठीक है जी अब आपने क्या करना है कि इस कंटेनर पर क्लिक करके इसको कर देना है फुल विद ठीक है तो देखें तो गई सींगे अब आप क्या गरें सिंपल कि इस पर कलिक करके इसको आपने लविख सय पर चला गरें ठीक है इसको कर देज करें आफ्ट ऐट फिलहाल करें ओंके housing क्लोश करें और यहां तक तो यह बहतरी कि तो चरव मैं तो ज het कौनर अधर से कटड़के इसके अंदर दालते और इसको यहां से पकड़के इसके अंदर नीचे डालते यहां ए इसके अंदर भाहर ल сторону कंटेनर तो कंटेनर जिसके अंदर यह दोनों है इसको आपने कर दिया इस तरीके से दोनों आपने सामने हो गए अब इसको यहां सब बन करके देखें ठीके मुझे तो सट लग रहा है ठीके बाकि अगर मैं चाहूं तो इसको इसको बॉक्स ही रखता हूं ठीक है मुझे इतना काफी अब मैं होम पर आता हूं यहां पर देके तो देखें यहां पर आ रहे हैं इसको मैं प्रिवियू करकर देखता हूं कर देखें जी मुझे फिल हाल तो यह रही और आपने क्याके सब्याब करने सबसे Nag organ करना सब दे pross season करना और इसकी के पाके एडवास माके इसकी पैडिंग में भी कर देना है जीरो पैडिंग क्या होता है कि इस पेस ठीक है अंदर की साइट पेस वह था तो अम इसको स्पेस खतम करा अपडेट करा होम पैक इसको रिफ्रेश करके चेक कर लें हाँ बैतरी नो गयार जवरदस्त हो गया है मुझे सभी लग रहा है ठीक है अब आपने करना है कि इस पर क्लिक करें और इस अपस्वारी साले कंटेनर पर क्लिक करके इसको जरसा सेंटर करें और सेंट्रलाइज हो जाएगा अपडेट करें यहां पाया तो देखें यह करूंगा थोड़ से नीचे और आजाएगा ओके बैस्ट होगी अब यह बैस्ट है तो हमारा उपर का हिरू सेक्शन खतम हो गया हमें यहां तक साटिस्फाइए कि हाँ यह ओके अब हम इसके नीचे का सेक्शन बनाते हैं अच्छा जी अब हम इसको एडिट विट करेंगे पैजिस पर टो जैएगा ठीक है जी चुल्यक पर वोड़ि सक्शन को कम्प्लीट करते हैं में काम हमारे बोड़ि सक्षन का तो यहां कोई भी लेता हूं यहां स्याला ले लेता है चीक है इसका स्टाइल मा क्या बैक्राउंट कालर चेंज कर देते हैं क्लास्यख मा i Christopher असको plan क्लिख को अब स्केश् Nepal करते हैं कि अब यहां कि है यह वाला कल मैं यह थोड़ा तो इसको ठके समय सकते हसे अब यहां पर आई दो हते हम यहां से प्लेक्स डालते हैं है सिंटर में तो करना पड़ेगा आधि तो तो इसको सेंट्रलाइस कर लें ठीक है और इसका कलर कर दें वाइट अपडेट कि यहां पर मैं टैक्स टाइप कर देता हूं ठीक है तो यह टैक्स है अपर कॉपी करा उसके बाद पैंसिल पर क्लिक करें स्टाइल पाया है तैपोग्राफिय पाया है यहां से लेले मॉन्टसरवट बड़ा मुश्किल नाम इसका इसे इसको नॉर्माली रखना है और साइज का बढ़ा दिया मैंने प्रेक्ट है अधियर हो चाहिए अधियर हो नीरा क्यों नीरा मैं आपको बताता हूं कंटेंट महां पाएंगे क्योंकि मैंने कॉपी पेस कर एक जगास से ठीक है तो इसको बोल डालें और टालें टालें टेक्स्ट ठीक है इस साट हो गया मॉन्टसरवट पर दुबारा आस्टाल पर दुबारा है टापोग्राफिय पाए इसका साइज मैंने कर देटन डिफाइफ ठीक है अब मैं आऊँगा एडवांस में मार्चिन से लिंक हटाऊंगा और बॉटम से इसको कर दूँगा मैंने साड़ी फाइफ एक इसको अपडेट करें और इसका प्रिव्य देख लेता है यहां से इसको बंद कर दीजगा यह देख लेता है ठीक है जी काफी बैटरी ने दुबारा इस पात है अच्छा काम और करते हैं इसको बॉक्स से फुल विद्ध भी कर देते हैं ठीक है और दूसरा यह कि दुबारा एडवांस में आके इसकी पैंसिल पर क्लिक करें और इसको थोड़ा सा नीचे से और कम करता है रिद्यूस अपडेट करके चेक करते हैं हुआ नहीं हुआ कि तना हुआ है यह रफ्रेश और भी हो रहा है चलें जी अपडेट होगी है यहां से अच्छा एक चीज़ और करता हूँ कि बहुत मुझे छुटा लग रहा है तो इस पर मैं क्लिक करके एडवांस पा आता हूं ठीक है और तो मैंने यहां क्लिक करा और एडवांस मा के यहां से क्लिक करके इसका लिंक थोड़ा टॉप से इसको दस कर दिया और बॉटम से भी दस कर दिया ताकि यह पाई देए यह काम करें इसको पंदरा तॉप सब पंदरा बॉटम से करते हैं अब डेट करें ठीक है इसके बाद इसका प्रिवीव देख लें अब काफी है और भैतरीन है अच्छा जी अब आपने इस पर क्लिक करना है प्लस पर ठीक है और यहां से ले लेते हैं और इसके बाद यहां पर क्लिक करके कंटेनर्स के अंदर राइट करते हैं ठीक है और इसके अंदर डाल देते हम इमेज अब यहां पर क्लिक करते हैं प्लोट फाइल पर क्लिक करना है यहां से स्लेक्ट फाइल करनी है और में इमेज ले लेता हूं ठीक है यहां से दुबारा कंटेनर आपने लेना है ठीक है इस कंटेनर को ठाके इसके यहां रखेगा इसके अंदर नहीं इसके थोड़ से नीचे इसको आपडेट कर दें अब फिलाल उसको बन कर दें नवीगेटर को इस पर क्लिक कर आपने है ठीक है यहां पर टेक्स लिए आपने है हिट हार्ट और गो हॉम ठीक है स्टाइल पाए टेक्स कलर वाइड दिया आपने अपने टापोग्राफिय पर क्लिक करके यहां से आपने यूजुवल मोंटे और इसको आपने कर दिया बोल्ड क्लिके साइज बड़ा करे लें इसका यहां से यहां पर काम और भी कर सकते हैं अनु מאר को रैट क्लिक करके कॊपी करें और यहां से राट क्लिक करके पीस स्थाइल करें तो इसका स्टायल यहां पे स्थाटठे अपर वह आते हैं और टेक्स अडर कर शो पॉपका यहां पर उटकर देते हैं तो फॉन स्टाइल भी आए इस अब कुछ आगिया अच्छा जी आपने क्या करना है कि सबस्टे पहले तो इसको फुल मीट कर देंगे ठीक है और यहां पर आगे इसमें बटन देंगे आप इसको राइट क्लिक करके कॉपी और पेस स्टाइल और टेक्स चेंज करना तो इस पर पैंसिल पर क्लिक करके लिखा रहे हैं कर दिया आपने रीड मोर ठीक है अपडेट कर दिया अच्छा अप्या करना अपने टेक्स सेंटरलाइज होना यहां पर होना चाहिए इस पर कलिक करने के बाद आप इसको सेंटर कर देंगे इस तरह तो इंदम आ गया इस इमेंच के इसको अपडेट कर देंगे जरूर करते रहें आप ताकि यह खुबसरत सा लगने लगे तो आप इस पर क्लिक करते हैं इसके बाद स्टाइल पर आते हैं यहां क्लिक करते हैं अप्लोट पर आते हैं स्लेक्ट फाइल और मैं यहां से ले लेता हूं यह सब्सक्राइब आपने क्या है कि इसको सबसे पहले तो करना है नो रिपीट और इसको करना कवर तो यह इस तरीके सा जाएगा सेंटर सेंटर में पोजिशन होगे अगरी डिफॉल्ट होगा तो आप सेंटर सेंटर भी कर सकते हैं इस तरीके से ठीके इसको अपडेट कर दीजेए अब हमने एक सेक्षन और बनाना है ठीके मुझे इसके यहाँ पर नीचे बनाके पिलस करना पड़ेगा फिर एक सेक्षन और बनाना पड़ेगा तो इस से शॉट करते निगा है मैं आपको बताता हूं इस सेक्षन को लेकर राइट क्लिक किजेगा डूबलिकेट कर अब हम क्या करेंगेगे इसका एक सेक्षरण करें। उसको अब क्रते हैं इसको करतें आप लेड़ाउट पर करें एक वॉप्सट्टे को करें अब टो और यहां से में इमेज ले लेदा हूं ओपन इसलेट करा यह आगए इमेज और जहां टेक्स कर दिया मैंने तो इसको अप्डेट कर दिया और अब मैं इसके यहां के लिए करता हूं इस्टायल पर आता हूं और यहां पे लेता हूं मैं ग्रेडेंट टीक है यह अच्छा इसके लावा तो आगया पर इसका बहुत हार्ड हार रहेड तो मैं सेकंड कर आएके यहां से से अप्टे इसको कम कर दोंगुकर थोड़ी सी ठीकर अपडेट करते और इसका थोड़ी सा हाइट सिस्की हाइट यह प्लस्कूल सा बढ़ाते यह वाएट प्र। मिनिम्म हाइट इसकी कर देते हैं कि हम 550 कर देते हैं कि काफी यह इतनी बहुत है अब इसको करते हैं अब अब देखते हैं हर चीस हम अरपा बैलेंस टारी ठीक है इसका हम प्रिवी देख लेते हैं क्लिक करके अब एक नया सक्षन बनाते हैं इसे पहले प्लस पाकई राइट करने और पेस कर देना तो ऑटोमेटक यही सक्षन नीचे कापी हजाएगा किसी मेज को चेंज करने सबसे पहले तो अपडेट कर दें और इमेज्क पर क्लिक करके ही यहां पर आते आते हैं अपलोट पर आते हैं अर्यहें से क्याइज दिखना पाड़ेंगा जो आपको लगता हुशाई हो आ रद मैं लेलिया यह वाला कि यह काम करता है यह लिए वाक्सिंग ले लिए यह लिए अब आतुरो के अ क्यूंड स्टीर साइट फ्री Sergeiع तो पेट यह यह लेंगे तो स्ट्र में बहुत ढ़े होगा प्रहाल को व॥ यह साहे कर अश्रै लेकर साइखना नहीं है तो इसको डिलेट कर दें देख लें यह दूसरे को देख लिए सिलाइक है सही यह मुझे कुछ आ लग रहा है पडना साइस बहुत बड़ा तो इसको 30-30 कर देता है या सब्सक्राइज को सब्सक्राइब करें अम ने दो अब और इस इमेज का साइस को थोड़ा बढ़ा करते हैं अ यह सही इसको अपडेट करें अच्छे जी हम एक सर्विस का कॉलम मनाते हैं सर्विस का सेक्शन मनाते तो आप इस पर क्लिक करने प्लस पर यह ले ले लिए अब इसके चोर्ड़ करें यहां पर आएंगे iadvans में इसको लिंक करें और टॉप करें 100 टाकि 100 हृण में नीचे आ ठोड़ सथ है डिके निक करें नहीं करणे का स्के और इसके अंदर फेस्ट कर ने इंट कि यह अगया हा trench करने यहां तक तो किलियर होगा है कि अच्छा जिए आपने करना इसी टेक्स को राट क्लिक करके कौपि यह समसे बना रहे तो कंटेनर को बिलकुल आपने यहाँ पर नीचे फिक गया तो यह कंटेनर आए अब आपने क्या गरना है इस कंटेनर के अंदर यह दू चीज़े डाले इस कंटेनर के अंदर यह दू चीज़े डालने तो क्योंकि हम जो सर्विस सेक्षन बनाएंगे वह उसके अंदर टैक्स भी होगा रहा है तो सबसे तो इसको अपडेट कर लिए यहात के अब थुड़ता पार्ट है अब इन दोनों को हमने एक पॉपर बना लेते हैं चाहँ सबस्केंट आलग सा प्यए ग़िल refreshing offer यहां पर तो यह अलग container है यह दोनों एक container के अंदर यह बिलकुल साद़ container है अब इस container को ठाके सके अंदर रख़ते हैं तो यह दोनों एक और container के अंदर आगा यह थोड़ से tricky पार्ट सको बारवर video को छाएं तो stop लेकर करके देखते रहेगा अपडेट कर दें कि उसके बाद जनाब आप इस पाईएगा और यहां से इमेज उठाके इसी कंटेनर के मतलब इन कंटेनर के इंदर नहीं जो सबसे भाराला कंटेनर उसके अंदर फेकिए अब यहां से इसको क्लिक करेंगे आप और इसको रोह होरिजंटल कर देंगे तो इस तरीके साज इसके अंदर हम एक इमेज oppoy.cessors दालते हैं हम इहां पर ठीक है तो उसके लिए हम इस पर क्लिक करते हैं यहां पर से क्लिक करते हैं है ऑल्योत शेक्षन पाल सबस्केश सेक्ष्चन है एडाओं है तो करते हैं तो उसलेक्ष्द फायल धैं और यहां स relatively और यहां समकbour्स को कि अभी सेस्थके लोड हो रहे हैं तो सब्सक्राइब मर नारे हैं तो से लिए है दो फिर से निया हैं कि अब छोड हो रहे हैं तो हम यह ले ले लेते हैं और रिसका के करके मैंने स्लेट कर लिया ठीकिए इमेज आए गया अब मैं इस इमेज की एक और कॉपी बनाऊगा चीक है तो सबसे बहुत को भी आपने स्टैलमा के लेफ्ट ही करना है ठीक है और इसका थोड़ा सा टेक्स कम करते हैं यहां तक क्योंकि बहुत सारा टेक्स होने वाला इसक्ता उब डेट करते हमें अब हमें इसको डुलिक ट करेंगे राट कलिक डूपलिक यह दूब आपक्टकhouse अब इसके करके। हम यहां से चेंज कर लेंगे तो इस पर क्लिक करके यहां से मैं दूसरा इमेज ले लेता हूं लाइक यह ले लिया मैंने लिया और इसका टैक्स लिए मैंने कॉझा क्रोस्फेट अब लेट करके लाइक आप मैंने को डुब्लिकेट कर लिया नीचा यहां यहां पर यह लिया और इसका टैक्स लिए स्टरइब टीके इसको अपडेट कर दिया प्रूम्टिक लेए लिए इसको अकलम के लिए आपको इंदर तीन इमेज अभ़फ आपने काम करना है प्विए थोड़ सा ट्रिपिकल का में बृष अब में चाथ है तरह हो होड़ से देखेगा ये अलग रो में हैł ये अलग कंटेनर में निकाल रो में और अलग कंटेनर में तीके अब हमें देखेंगे मुझे च्छे बनाने हैं एक लेफ्ट कॉलम बनाने जिसके अंदर टॉप पे बॉटम में दूँए तो मतलब भी में तोटल च्छे होंगे इमेजिस तेकि अब इसको बनाने का तरिके कार के घौर से देखेंगा सबसे पहले में एक लियाउट यहां पे डाल देत ठीके अब इसको उठाके इसके अंदर डाल दिया दो हो गए पर तीसरा भी इसके अंदर यहां पर नीचे डाल दे तीन इस कंटेनर के अंदर आ गाए ठीके देख लेते हैं क्लिक करके अच्छा नहीं आए सौरी दुबारा डालें यह आ गया और यह आई सके अंदर आया नियाँ नहीं आ अब दू बार रखक्या डालना पड़ेगा इसको ठाएं और यह आईए तो याख यह फोल्ड़ सा अटक रहा अटक भी रहे तो मसले की बात नहीं असल में सीन इसे कि आप यहां डाले लें जो हूँ से और यार क्या मसला रहा है बॉस आ यह थोड़ सा इस्यू थोड़े तो दीख लीजेगा दो त्री मरतबह करेंगा तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी ठीक इसको अबडेट करते हैं फस्त अफॉल एक तो यह सीन हो गया यह एक बन गया कि इसपाय एक हमने इस डिये लिया एक हमने तियस भी हो जाए टो इसकी हो गया यह एक्रॉसव और यह आप क्या हो गया इसको कर द punishment कर दें कि इसको करते हैं वेट लॉस कि और इसको करते हैं इंडॉरंस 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 और एंसी ठीक इसको अपडेट करने जनाब यह हो गया आपका एक यह कॉलम हो गया इसके अंडरी तीन रॉ मौजूद हैं एक यह कॉलम जिसको हम ले आउट कहते हैं या फिर हम इसको कंटेनर भी कहते हैं इसके अंडर तीन कॉलम होगा अब इन दोनों कॉलम को एक और कंटेनर के अंडर डालने हैं इसके वजुहाद आपने कंटेनर एट क दाला एक या गया और अब इसको ठाकर आपने यहां डाला यह आगय दोन मिर अदर अब तो इसका क्या होगा जो बाहरवाले कंटेनर पर क्लिक करके रहा hobak तो सब हमने सामने आगिया अब आपने क्या करना है कि सबस्क्राइब उसका टैक्स बहुत बढ़ा है ताकि एड्जर सोस्ता के चीज़ें इसको मैं टॉंटी करके देखता हूं टॉंटी बैस्ट है अब इसी को राइट क्लिक करके कॉपी करूंगा और इसका इस पर पेस स्टाइल कर दूंगा इसको भी पेस स्टाइल कर दूंगा इसको भी पेस स्टाइल कर दूंगा इसको भी पेस स्टाइल कर दो तो इसको राइट क्लिक करें कॉपी पेस स्टाइल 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 और पेस स्टाइ तो थोड़ा सा राइट कर देता हूं ठीक है अब कॉपी करके पेस्टाइल करूंगा तो बाकियों में भी कलर आजएंगे और इसको अपडेट कर देता है ठीक है यहां तक तो कंप्लीट होगी है बैस्ट होगी है अगर आप इसको और दिलकश्च बनाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करें में इस पर एडवांस पाएंगे और यहां पर हम आएंगे अब बॉर्डर पर ठीक है और इसको कर दें हम 20 अब करें फिलाल तो जिरो करें और दुबारा इस पर एक लिक करें हम घलत एडवांस में चलगा में स्टैल पाएंगे स्टैल वाले बॉर्डर डिस्क माएंगे और इसको कर देंगे तॉन्टी कर दें ताके दिखेए तिके आपको देख रहा होगा यह सरकार साइडेस की राउंड हो गई अब इसी को राइट क्लिक करके कॉपी करें बाकियों पर पेस्ट स्टाइल कर दें क्योंकि टाइम हमार पास बहुत कम है अब बहुत अबर्दस्त इसको अबडेट कर दें लुकन फिल आगया निकल के किसे नमसे पुचा शारुक भाई यह टेक्स टॉप पे क्यों आ रहा है अगर इनको भी हम सेंटर में करना चाहें समेच के तो भाइस के कंटेनर पे क्लिक कर दो जो इसका कंटेनर है ठीक है यह ज यह जो रहा है और यह हो गया इसको अपडेट कर दें आए से तो यह देखे एक दुबबा पिर चाहकार तयार हमसके प्रिव्यू देखते हैं और प्रिव्यू देखना है जैसे आपने क्लिक यांटार बटन पर तो यह लोड हो गया ओकि ओके-ओके-ओके-क-बैक-प्रीन ता मुझे और यह संटर में भी हो गया इसको अपडेट करें अगर इस पूरे कंटेनर पर क्लिक करके आप इसका लेयाउट बॉक्स फुल विद करते हैं तो यह कि इस तरहां आएगा कि के सब्सक्राइब करने के बाद और तोड़ा सा प्रिव्यू देखने इसका सब्सक्राइब करते हैं तो यह कोई मसलेगी बात नहीं पर भाई आप एक सवाल उटता है मेरे दूसरा शारुब भी मुझे थोड़ा बहुत चेंज दिखा नहीं मैं लगव मसलेगी बात नहीं असल में सीन ऐसा है कि यह कंटेनर के अंधर भी कंटेनर तो जिस कंटेनर के अं के थिए अपने कोरें यह इस तरह आजेंगे ठीक है जब इस तरह आजेंगे तो इसके बिज़ एटी परसंट कर देगा यहां परसंट करने शान सब्सक्राइब आपने एटी परसंट और आप उपर वाले कंटेनर पर क्लिक करके इसको सेंटर कर दिया जूएक अब डेट कर कोिको बन करें आब अब हम नया सेक्षन बनाते हैं अधर इसके हं तिहां पर हम लेकर सब्सक्राइब टेस्टेमोनियल्स ठीक है यह टेस्टेमोनियल्स बने बना हमारपा मौझूद है एलेमंटर की ही तो खास बात है कि हर चीज़ आपको बनी मिनाया मिल आती सिर्व आपने ड्रैगन ड्रॉप करना पड़ता है ठीक है यहां पर आगया आप इसके तरह एक दो तीन चार पांच टेस्टेमोनियल्स ठीक है अब आप आएंगे इसके टेस्टेमोनियल पर ठीक है यहां पर सेटिंग्स वाएंगे इसको आप कर देंगे दो कि एक वक में आपको दो दिखने चाहिए आप ठीक है इसको आप अपडेट कर दें अब यहां पर हम कुछ टेक्स लिग देंगे य और यहां पाके टेस्ट मुन में लिके लक्राओर पहले वाले के अंदर के इस टेस्ट मुन लउन आ रहा है ठीस है तो इसको हम टेक्स लिख देंगे ढ應該 और आय इसका हम नाम दे दिता है कहुंग लाव है इसका ना हमने दे दिया और विस्नेसमें तेके इसको अप्डेट कर रहा है अच्छा टेक्स तो हम पर दिखी नहीं रहे है टेक्स्ट है एसी बात नहीं कि टेक्स्त है और दिखेंज अभी इस्ट्राइल पाएंगे ठीक है अब यहां से आपको तलाश करना है कि आपका टेक्स है का तो डिस्क्रिप्शन बागए सबसे पहले तो यह कलर ले लें इसका वाइट यह नहीं तो आप इसको ब्लाइक ही रखेंगे ब्लाइक ही सभी लग रहा है ठीक है और उसके बाद जनाव आप क्लाइट पाजए क्लाइ यह नहीं हुआ है कि इसका नाम भी देदें दूसरे वाले इसका नाम देदें लियो कैंग एक इसको देदें एस ई ओ आस यो परसन के के इसके अंदर भी टेक्स भेग दें और अच्छा यह सब ने मोटल कंपेटिक गेम तो उसका नाम लिख रहूंगा को अच्छा स्पेलिंग में स्टेगो वाई सौरी तो हम से इस तरह रहा है ठीक है अब हम इसके अंदर इमेज डाल देंगे ठीक हम आएंगे अंदर लियाओट के अंदर टेस्टिमोनियस सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह से मैं उठा लेता हूं आ है जैसे एक तो तीन तीन थे इमेज उठाके ओपिन कर लिए और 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 मैं जैसे बंदी की में उठाके स्लेट करता हूं हम यहां पर आ जाना चाहिए ठीकि बहुत बड़ा इमेज आ रहा है ठीकि इसका साइज चुटा कर ले ठीकि गुरना इमेज बहुत बढ़ाएगा अगर कैसा कभी ऐसा हो तो क्या हो सब्सक्राइब कर लें तो देखें अंदर यह फिक्स आएगा गुड हो गया जी ठीकिए अब आप जाएंडर और सेटिंग समया के जरा साइस को करना इनेबल लूप और शो डॉट्स इसका फाइदा क्या होगा कि अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो अपने इसको मूफ कर अगर आपको मीना कारियां करनी है ठीके तो यह चीज ने आपके सामने आगे जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छा थोड़ से और अगर आपको मीना कारियां करनी है ठीके तो आप काम करें स्टाइल पर आजाएं और यहां पर आप आजाएं ले आउट के अंदर और यहां पर बैकड्राउंड ट्रॉट्व है तो इस वाइट कर दें तो मेरे खाल से जादा सही लग रहे क्योंकि पूरी थीम हमारी ब्लैक चल लेगे तो इसको हम ऐसी रखते हैं अच्छा जी अब इसका उपर लिक भी दें टेस्टों में पर उसके लिए काम करते हैं पहले तो इस पर क्लिक करें और यहां से मार्जिन कर दें ल करते हैं इसको कॉपी कर लेते हैं और यहां पेस कर देते हैं इसके अंदर नीचा आएगी इसको ठाके उपर रख दें तो इसको यहां पर रखना चाहरे हैं के नहीं तो इसको यहां पर रखते हुए पेस्ट कर दें तो भाए हमारे कस्टमर जो थे उन्होंने टेस्टमोनि में अपडेट कर दें हैं सभी जी चलिए यहां पर काम होता है खता है अब हम बनाते हैं फूटर फूटर के लिए आप इस पर क्लिक करें यहां आप से एक्जिट करें एक्जिट करेंगे तो आटमेटिक आप आजाएंगे डबलूपी डैश्बॉर्ड रप्लाइब अब यहां पर केंसल करने अपडेट नहीं कर अपडेट तो करते हैं अपडेट करना बहुत जरूरी एक एक्जिट अब उसके बाद हम आते हैं एलेमेंटर स्किट और है एड़न फूटर यहां तरह कि करें यहां पर इसका नाम देदें फूटर हैटर की जगाव फूटर इंटायर साइट और सेफ चेंजेज यहां फूटर अच्छा एड़न इस पर आ रहा है क्योंकि हमने इसको अभी एड़ने करें तो एड़ने करके एड़ने करेंगे और अब हम इसको एड़ने कर सकते हैं हुट है कि लुट हो रहा है अस तो प्यार से और लोड होगे अब आप क्या करेंगे यहां पर क्लिक करके एक कंटेनर डालेंगे और इस कंटेनर के अंदर एक कंटेनर डालेंगे टिके इसके अंदर एक image डालेंगे और इसके अंदर एक text editor डालेंगे नीचे की साइट में इसके अंदर हम लोगो डाल देते हैं अपना select और इसको update करते हैं अब हम इसको इन दोनों को यह जो दोनों है इसको भी हमते हमें इसके बराबर में और इसके बराबर में आएगा तो एक तो यह है और इसके बराबर में आगा और इसके बराबर में और तीनों को एक कॉलम में हमें कंटेनर में डालना है तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे उसी तरीके से एंगे एक container सबसे टॉप पर हम डाल देंगे ऐसे और इसको ठाक हम डाल देंगे पूरे को इसके अंदर ठीक है जी अब हम क्या करेंगे इसके एक duplicate बनाएंगे यह आए गया और रट बैढेंगे तीन आगे इस container के अंदर और इस container को कर देंगे इस तरीके से तो यह आपके सामने आगे कुछ यस तरह सुख सिर्व कर देप अपने अच्छे जिप करने कि यहां पे सबसे पहले आपने डालना है हैंडिंग वीच मीडालें इसको गरदें डिलीट ठीक है और इसको करदें डिलीट इसकी जगह पर आएगा अब यहां पर क्या करना है एक डालना है इसको डिलीट कर दें इसको भी डिलीट कर दें इन पर क्लिक करें यहां पर देखेंगे आप इनको चेंज करके आएकन चेंज करना पड़ेगा आएंगे फेसबुक पर आने के बाद कर देंगे आप वाइट यह काम करते हैं बलाएकि रखते हैं और इसका बैड्राउंड कर देता है इसको कर देता है वाइट तो यह कुछ इस तरहां आएगा कहांगे यार नॉर्मल पर यह ब्लैक हो गया ब्लैक नहीं रेड़ भाई है इसको कर दें आप क्लिक करना जुरूरी होता है हावर और इसको वाइट कर दें टूटर के बाद लिंक्टेन बैक्राउंड कलर राड़ और क्या को बन करें फिलाल हावर पर आके इसको वाइट अप्डेट कर दिया अचाहिए यहां से टेक्स बीस का चेंज कर देगा इसको ना अप्डेट दिया कि लिंक्स स्टाइल हो गहां है जबरदस्त तो सही है सही है और कलर इसको वाइट कर देंगे हम अब डेट कर दें फॉन्ट दिख लिए कौन सा मैं आर्स का फॉन्ट मॉंटेसरट है सही गुड हो गया अच्छा जी अब हम इसको अंदर वाले कंटेनर को पकड़के फुल व और अंदर वाले को हम स्टाइट करके कर देता है नाइंटी वहार वाले को क्लिक करके इसको बोलते हैं के भाई सेंटर में लिया उसको टैक्स को तो गुड होगी है तो कि अपडेट कर दें यह भी छोड़ी चोड़ी टेक्निक्स हैं इनको याद रखिए लोगों हमारे पाई के इसंसको फॉर् Yasौ कि पाइन है और काफी उख़रा से कर देता है रहनाए कर देता है क्या को अपडेटते हैं इसको बन करते हैं और इसको भी डिलेट करते हैं अब हम इसको डूब्लिकेट कर लेते हैं ठीके होम इस से फायदा कि होगा हमें बार बार आइकन चेंज नहीं करना पड़ेगा सर्विश्स लेडा दूब्लिकेट अब आउट और और इसको अब्लीट कर दिया है ठीक है अब फोड़ी है इसकी इंदर मेनियाकारी करते हैं इसपे कलिक करके हम स्टाइल पर आते हैं आइकन था होगा नाइस को अल्यायची ्टर्पुट नृइट आप तकक्तलरई तो यह वे और खुल्ट अप पहले कलर्ण करते हैं खूल में वाहिट नहीं तो का में अपडेट करते हैं काफी ठीक है जी और अब कंटेंट में आते हैं इसके अंदेर एक अप्चिनल ले आउट की ले आउट सब्सक्रा कूभी डिफॉल्ट आपने इसको कर दिया इनला इन टी तो इस तरह हो जाएंगे ठीक है और भैटरी नोगी जा प्लाइट करें हुआ एक्सिट करेंगे अपडेट नहीं करें अपडेट जूर कर देगा मैं भूल लाता हूं तो उसके बाद दुबार इस पर आके एक्सिट कीज़ेगा एक आने के बाद एक यहां पर प्लगिन करेंगे देखिए फॉर्म्स के नहीं बहुत सारे प्लगिन प्लगिन है और उसका नाम है यह पाएंगे और उसका नाम है फॉर्मिनेटर अगर मैंने स्पैलिंग साही लिखिए तो कि आपके ही रहा इस्टॉल नाव इस्टॉल नाव करने के बाद आप इसको कर देंगे एक्टिवेट ठीके इंस्टॉल हो जाए अच्छा जी यहां साब करेंगे एक्टिवेट हो जाएगा ठीके एक्टिवेट होने के बाद लेफ साट पर यहां पर इस पर क्लिक कर दें डारेक्ट डैश्बॉट पर क्लिक करनें बाते कि आपने क्लिक करना है और इसको कर देना है इसका नाम देदें आपने नाम दे दिया साइन अप और इसको कर दिया कि के करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरी के साथ आज यह फस्त नेम होगा ईमेल एडरस होगा और सब्सक्राइब होगा आप प्रिविव देखें तो इस स्क्रीन होगी साइन आप की बश्तरों की प्रिविव दिखा रहा है आपको कि नेम डालने इम का सब्सक्राइब हो जाएगा मतला अगर कोई हमारी कोई चीज हम नई चीज लांच कर रहोंगा तो हम आपको इमेल की जरीए बता दिया करेंगे अच्छा मैंने क्या करना चाहते हैं तो क्या रखने आपने तो यह तो हो गया यह इसकी बाद मैं आता हूँ कलर के अंदर कस कि submit बहुत सारे option आ रहे हैं मैं submit बटन प्राता हूँ यहां से submit बटन यहां से कलर रडवीट ले लिता हूँ इंथ सारे जो तेक्स हमारा भाइटी रहेगा और जो इस पर करसर लिग गए है तो यह वाइट हो जाए ठीके और टेक्स पर भाइक और पॉकस में भी वाइट रहे और ब्लाइक रहे डिके डिफॉल्ट होवार और फोकस इसका प्रिवियू देख लेते हैं प्रिवियू पे क्लिक करें जावर दस्तों गया बैतरी है अब आपने क्या करना है जैसे आप पब्लिश करेंगे पब्लिश को पब्लिश कर रहा है और उसके बाद आपको स्टार्ट हो जागा इजी पीजी इतना एजी कि सिर्फ टेक्स को ठाके स्कोट को ठाके उस जगहा रख देना है तो वहीं पर फॉर्म शोगा अब आप आ जाएं दुबारा एलेमेंट ट्रकेट पर क्यों के इसको अलग से मैं साइट पर खोल लेता हूं ठीक है फूटर पा क्या चांचा रहे हैं कहा रखना चाहें अच्वा on your सट सकते कोपी पैस चे कीजिए कृट क्या करता है कोई बीडीने का देने हो तो इसके अंदर देता हैं कि कि तो हाँ पर पेस करते हो कोड़ कोस्त आपने bugs कर ऐसका डिया तो यहसे कर दिया कर दिया वहां पर आपकोड को करता हूं आगर इसका बैगराउंड आपको अजीव गरिब दिख रहा हो तो डरने की जुरत नहीं इसको अपडेट कर दिया आपने अब इसको प्रिविव देखेंगे तो रेल में ऐसा नहीं देखेगा ठीके जी रेल में ऐसा देखेगा लाल इसको बन कर देते हैं प्रिविव देखता हूं तो यहां पर लिखावा है एडिट फॉर्म सिर्फ आपको दिखेगा जो हम आपका क्लाइंट होगा उसको नहीं दिखेगा क्योंकि आप इसको क्लिक करेंगा आप पहुत जाएंगे जहां पर यह फॉर्म क्रेइट हो रहा है ठीक है तो इसको बन करन यहां पर आने के बाद जो व्यूव होम है इसको राइट क्लीक करके लिंक न्यू टैप कर दें रहा है ठीक है यह शूर है यहां पर कुछ इस तरीके से जबर्दस वहतरी हो गया ठीक है पर यह बहुत दूर हो गया लग रहा है इसको टॉज रहा है ठीकिए अरीड तो इस पर क्लिक करें अब आपने क्या करना है कि इस साइटिंग के अंदर चाहिए तो हटा दें चाहिए इस टैल प्यानी के बाद आप हैं सिंपल डॉट्स के अंदर यहां पर करें इसको अपडेट करके देखते हैं और इसका प्रिवी भी देख लेते हैं कि क्या शौर कैसे शौर है इस को कि काफी सब्सक्राइब थोड़ इसको इस पूटर को थोड़ता नीचे भी करना होगा तो फिल्सकों करते हैं दवारे यहां पर आते हैं इंड़ांस पर आता है यह मार्जिन बॉटम है इसको हंडडेड कर देता है अपडेट करें और इसका लगता है कि फरक पड़ाओं काफी नीचे चला गया वहाँ फोटर दूर भी होना चाहिए तो यहां काफी पैटर हुआ है फरक पड़ा जी वहत्री ने पीके ना यह जबरदस्त हो गया था चाह बीकाम और करते हैं कि हम यहां पर आते हैं फूटर में यहां तक हो के यहां तक हो के हैं पेज़ भी देख लो गड़ गया सबसाट है और अम चाहरो लोगों पर क्लिक करन बेद सब्सक्राइब नाम दे दूंगा कि कोई पेज बना है हमारे पहले देख लेते हैं होम मतलब मतलब हमारा पहला पैज इसको अपडेट कर दें ठीके अब अगर मैं इसको रफ्रेश करता हूं इस पेज को अभी तो बना वान हम एक काम करते हैं तो को तो यहां से क्लोऊ कर देते रात और फ़कोई में पर क्लिक करते अब हमने six-manaight करने अगर कि अगर हम वेबसाइट पर आते हैं और इसका प्रिवी देखते हैं और जब हम इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं तो वह उपर हमारा जो मेन्यू बार है रिविगेशन यह जाहर नहीं होता है मैं चाहता हूं यह रुके भी तो मैं पैजिस पाता हूं प्लैगिंस पाता हूं कर दीजेगा ठीक है और इसके बाद कर दीजेगा अठीक है अब आप यहां पे आते हैं इसको इसको अधर करें पर एक दफ़र रिफ्रेश कर दीजेगा ठीक है लाके मैनियू लूड जाए इसके अंदर यह बहुत ज़रूरी है ठीक है क्योंकि जो भी आप लैगिंस्टाल करते हैं अगर इसको यहां इंदर आना होता है तो इसको रिफ्रेश्च करना ज़रूरी है ठीक है इस पर क्लिक करके आप यहां पर आजए अलिमेंट्स पर पीक है यहां पर एक औपशन आएगा आपको कि है ओं और इसको कर दीजिए ठीक है और इसको अपडेट कर दीजिए मैं अभी कहां चले यह था यहां पर रिफ्रेश करें और जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह नदर आएगा ठीक स्क्रॉल अब आप इपडो अभी आपने को यहां को यहां को सब्सक्रॉल करें और इसको अपडेट किजिए और बैंग्रांड ब्लैक टीके अपडेट इस पीच पाएंगे रिफ्रेश करें और अब आप अपनी कुवार यांको से वो दिखेंगे कि जो आकरी मलदार है जबर्दस यार अब यह करके दिखाओ अधिके जी बैटरीन हो गया जबर्दस यह हमारी साइट तकरीबन कंप्लीट हो गई है अब हम इसमें ट्राजिशन करें यहने के अनिमेशन करके दिखाते हैं आपको ठीके जी ताइस टर्ण करते हैं किस तरह इसको एनिमेट कर जाए क इसको अच्छा जी एक सीन और करते हैं कि अब हम इसको इनिमेट कैसे करा है यहाँ पर ठीके इस कंटेनर पर क्लिक करते हैं डवास माते लिड़ को बंद करते हैं और आतें मोशन एफेक्ट के अंदर यहां डिफॉल्ट में आ रहा है फेट इन फेड पर फेड लेट करते है नदरा यार यह मेरा फेबरेट है वैसे इसके नदर और भी बहुत सारे इस तरह भी है और भी है पर मुझे जो सबसे बेस्ट लगता है फेडिन लेफ्ट टिके इसी तरीके से इस पर किलिक करा एडवांस पाइल याउट प्राय मोशन इफ एक्सपाइश को कर दिया फेडिन राइट इसको अप्डेट करके देख लेते हैं हुआ है अब अब अपडेट करके स्पाहिए देख्यां जब्हें पेजा होगार तो यह सरा वाह वाह वह जीवा तो इसी तरीके से करहें करें को लियावट को क्लाप करें मोशन प्रकार इसको कर देंस इस तरह राइड आप प्डेट इसी तरीके इन सब को करेंगा त्टिक है अपनी इफेक्ट देना चार रहें इजली देज सकते हैं ठीकas इप तरह के अगर आप इस पर आते हैं कि पहले पीज़ परした करते हैं तो देखें सब्सक्रार पघ universal इस तरह जबस बज़ाएं कि अपने सेटिंग पाने डिडिंग पाने कि रीट करें आपके पे elbadly सेटी लिखे अपर लिके न्यूट अप जिम्टेस्ट डॉट आरफ डॉट जीडी टीके आटमेटिक आपकी साइट एक लिए को बन करते हैं इसको बन करते हैं इसको भी बन करते हैं बन बन ठीके सेव चेंडिस मैंने कर दिया था तो यहां तक तो यह कंप्लीट हो गया कि मैं ब्लॉग पाके विजिट करेगा तो यह जिम्टेस्ट डॉट आरफ जीडीव लिखेगा तो आटमेटिक साइट को लेगी अच्छा जी आप बारी है टॉप बार बॉडी सेक्शन और पूटर की कि इसको मोबाइल के उपर रिस्पॉंसिफ क्या होता ह अगर मोबाइल के उपर देखेंगे क्या इसी तरह खुलेगी या खराब हो जाएगी तो उसके लिए हम इसको सैटिंग करने पड़ते कि मूबाइल पर बिल्कुल सही खुले तो उसके लिए क्या करना है एडिट पर राट क्लिक करके ओपन लिंक कि न्यूट अप कर लिया और अब हम पर सबस्क्राइब को मुबाइल पर देखें तो बिल्कुल प्रॉपर आना चाहिए मुबाइल के उपर या आई-पैट के उपर जो भी स्क्रीन है यहां पर आप आएंगे रिस्पॉंसिफ मोड यह मोड तो हमारे सब कंप्यूट रखा है उसके बाद अग्रों टैबलेट पर आता है तो उसका मोड कुछ इस तरह आएगा वह खराप तो नहीं हो नहीं बिल्कु साहिए सिर्फ आपका मैनू चुप गया क्योंकि टैबलेट स्टाइल पर आएंगे अच्छा लेले आप अधर लेलें चुक्यों कि यहां तक तो यह सई हो गया और इसका बैक्ग्राउंड कलर जो है नहीं तो जूब है और वलाट करते हैं या अगर हम उसको रट करने और रजा यह इसको वायड करते हैं नहीं तो आज वह जो इसको काम करें उसको बंद करें ठीक है सबस्थ पहले अपने मैनी रहेप मैंने यहां से इसका color ब्लैक कर दिया आप ने ठीक है और हैं यह इसा है यह आ रहा है रहा है ठीक है और अप हमें पर फॉंट देना उसका अपने वाइट देरे रहा है ताकि यह दिखे भी जिलिए आपको कर देंगे जो है है इसके लिए आपको हैंबर्गर स्टाइल माल है और यहां पर हैंबर्गर का आइकन जो है नहीं यह वाला नहीं है यह अगर मैं सही हूं यह रहा है यह तो इतने सारा आप्शन है ना कि बंदा खुद भी भूल लाता है ठीके जी अपडेट हो गया बहतरी है इसको क्लोस करे का ओड़ेगा है तो इसको भी क्लिक करना हो एक घ्रे आरहे ठीके तो इसको भी आप चेंज कर सकते हैं मिया राइट करेंगे तो आपको देख लिएगा कि हां पर कहां पर औप्शन है कि हवार पर पर करेंगे शायद यहार रही तो इसको पहले तो बढ़ादें कि रैड कर यहां आए गया इसका बैक्राउंड कलर होगा ओओ ओओ इसका बैक्राउंड टैप है यह वह ने तो रैट कर देशको खाई हए ओके रैड हो गया और इसका बैक्राउंड कर दें आप वाइट यहार यह मैं कर रहा हूं वाइट के नहीं हूँ हो यह राइड हूँ है सही है है हवर पर यह वाइट हूँ है चीक है यह यह हैंबरगर स्टाइल है तो हैंबरगर आइकन कलर यह होवर यह है कर देखें यह कर देखें रहा है इसकोmayet करते हैं कि चीके अपडेट करते हैं किài कर देखें सब परक्राम करते हैं सब पर फेक् Bernard庫 को जोई दें जहां तक तो आपको अगया ने तक देखता कर देखते हैं कि cuando करें ठीक क tomatoца सब्सक्राइब करते हैं अच्छा अब हमारा पाइपड तो है नहीं तो इसके लिए क्रोम हमाएं सहुलत देता है कंट्रूल शिफ्ट आई अगर आप करेंगे तो इसके कुछ आप्शन आ जाते हैं आपके क्रोम के ठीक है तो आप इस पर क्लिक दीजिएगा क्यों कि यहां प है कि अछ बाहुं जब दस्ता ही चल रहा है मतलब वर्क कर रहा है अच्छा अब इसी तरह हम इसको मेन्यू बना देते हैं मुबाईल का आप उसके में भूबाइल क्लिक करें आप देख सकते हैं अपन्ड डाउन होग ठीक है चाहिए तो आप इसको में करना चाहिए तो सें इसको इस तरह यूज नहीं करना चारे लेफ्ट और राइट करना चारें तो वह भी कर सकते हैं तो उसके लिए अंडू करते दरह साथ इसको तो और आपको थोड़ा था गेम करना पड़ेगा इस पर क्लिक करके आपको इसको परसंटेज देने पड़ेगी यहां से करते हैं प अब तो इसको 30 परसंट ले आपने 30 परसंट दे दे दें इसको अधिके और इसको भी आपने दिए सबसे पहले तो यहां पर ठीक है अब हम इनको मुबाइल के अंदर देख लेते हैं सबसे पहले तो प्रिवीव लेने के बाद जैसे कि मैं आपको कहता कि आप कंट्रोल शिट आई करेंगे और उसके बाद अपनी मन परसंट मुबाइल यहां पर कुछ आ रहे हूं लेक सकते इसी भी मुबाइल की आप यहां पर स्क्रीन से चेक कर सकते हैं वोल्ड हो गया अशर्फेस जो हो गया अश्म्संग लेक से से टोगे तरह आएगा अच्छे यह काम करते हैं इसको हम पहले तो प्रविव कर लेते हैं ठेके और होम पर आ जाते हैं अब हम होम की यह नहीं कि मिट सेक्षिन उसके सेटिंग करते तो एड़िट विट अलेमेंटर बागी इसको क्लोज करते हैं यह ओ अच्छा जी यहां पर आएंगे और इसको कर देंगे टैबलेट ठीके इसको सबसे पहले इसका साइज छोटा करने आप इसको करने हैं चालिस और यह जो बटन है यहां पर दोनों आगए अब इस पर दोबारा क्लिक करें अच्छा मुझे इस फॉंट पर थोड़ों सा टैक्स में मज़ा नहीं आ रहा है अप अच्छे लिग रहा तो एक इस पर क्लिक करें ताकि यह सैट हो जाए ठीक है आ उसके बाद ओस प्टों से सको आपने देदिया दस की और लॉक की है उर्टशे आपने जाए इसको यह पंदरा और सबसा कि अँदिया आपने फंदरा डर्श इसकी जो spacing है इसको one कर दें यहां पर आपने 25 निने यहां पर आपने 15 देना और लफ्ट से भी 15 देना है यह साइज चाह रहता हम है इसको copy करें और इसको paste style कर दें यह दोनों best होगा जह में चाह रहता क्या कि अब यहां इसको फॉन्ट को भी राइट क्लिक करें अब सारा का मसाल है पेस स्टाइल कि अब यह जो फॉन्ट है राइट क्लिक करें कॉपी करें पेस स्टाइल यहां पर हैं इसको कॉपी करें इधर पेस स्टाइल यहां पर हैं कॉपी करें पेस स्टाइल शुनिए यहां पाइब कापी करें को पिस्टाइल इस तरी के अपने बहुत है इसको अप्डेट करते हैं फॉरन यहां प्रेज स्टाइल करते हैं कि आप देखें यह बहुत बड़े बड़े हो उट मैं आरे अब ये थोड़ से ऐता है आप दरें क्लीक करना ही निचे इसको अपने क्लिक करना है तो और कर दें यह धान हो गया इसको सेंटरलाइस करें इसको भी सेंटरलाइस maiorуска नहीं इतनी हिए रहात है ठीक है अब इसको क्लिक करें इसको भी अपन डाउन कर दें इसको भी अपन डाउन कर दें इसको भी अपन डाउन कर दें इसको भी अपन डाउन करते हैं तो फ़क्र रहे हैं इसको भी अपन डाउन करते हैं इसको भी अपन डाउन करते हैं अब यहां से कॉपी करके इत्काइब ककी है कि इस्टाइब स्दाइब करना कि इसको इसकी कışटन कोपी स्देइए पेस्टइल धिस्टाइब उसको भी एसको भी अपडेट कर दिया तो यहाँा वह मुत्प्रेट होगी आपका अब आखरी रही आपका टेस्ट मुर्इल तो इसको टекс को कणे § से और यहां से पेस्टायल में पेस कर दें कि अगर मुझे सब ओके लग रहे हैं को इसमें इसमें इतेंशन की बात नहीं कि भी अब आपको मेन्यू बार और मेन्यू पर वर्क करने से पहले आपको अपडेट कर रहे हैं ठीक है एक दफा प्रिव्यू जुरूर देख लीज़ेगा इस सब ओक है के नहीं तो उसके लिए आपको मैंने परस्ञ बता आई करेंगे यहां से आइपाट सेख्शन लेएगा अशफयर के ठीक है ठीक है भाटें भाक बहतरिन य्थ्थ नम यह तो तोड़ा से ऑज जो मैननीव है यह तोड़ा सा राइट पर जा है आरए इसको देख लेते हैं यहां से देख लें अच्छा इस फॉंट को भी फिर आपको ऐसे अड़ेस्ट करना पड़े गहां तो इसको सेंटर में कर दें इसको भी इसको राइट पर कर दें और इसको भी राइट पर गड़ें ताकि बराबर आज़ां अरहां एत्य इसको राइट अलाइन कर दे इसको गयर ईलाइन कर दें लिए तो यह प्रापर आगे अपडिट कर लेते हैं इसको प्रिव्यू कर लेता है ताकि हमें अलाइमेंट वगरा का कोई शूर नहीं तो हम एर बार चेक करना पढ़ना इसलिए च्ट्र शिफ्ट आई उसके बाद आपने देखा अब बारी हमारी फूटर तो चराब अब सिर्फ रहे गया है हमारा फूटर तो फूटर को हम एडिट करते हैं अब किस तरह क्या करने हमने आप आई पे क्लिक तो यह स्लोग चलेगा ओके यह खुल चुका है तो फिलहाल तो अगर मैं सको बन करूं तो यहां पर हमारा पेज हमें सही दिख रहा है ठीक है इसको दुबारा क्लिक करें ओपन हो गया यहां से लिंगे हम टैबलेट तो अगर टैबलेट में भी दिखा जाए तो कोई मुझे मसले की बात यहां दिखी ने रही टैबलेट पे भी ओके है वैसले तो मुझे सब सबसरी है पर मुझे लग रहे हैं कि लोगो थोड़ा चोटा है तो मैं इसके कंटेनर पर क्लिक करूंगा और उसके विद तो यह बढ़ा हो जाए अच्छा इसको आगे उहाँ गलत सुरी इस पर दुबारा क्लिक करें यहां पर आप आएगे स्टाइल पर इस पर क्लिक की जएगा सौरी पैंसल पर विद्वे अब सेम बिदे ना तो होता है तो इसको थोड़ा यहां से बढ़ा जाए रहा है ठीकिए पैंसल पर क्लिक करके स्टाइल पाएंगा यहां से इसको बढ़ाएंगा तो कि अपने वरजी से और इसको कर देंगे अपडेट तो मुझे लग रहा कि यह बैतरीन हो गया अब हम मुबाइल में देख लेता है इसको तो मुबाइल में यह कुछ इस तरह रहा है तो हमने इस पैसे क्लिक कि ने का कंटेंड पर किलिक कि आप आएंगे चाहिक के इसको सेंटर करते हैं ठीक है यह उंक्तर में ही है ठीक है यह बी सेंटर में इसको अबड़ेट करदें बाकी यह की रूपोर्ट है जबर्दस्त ऑगहां जी अच्छे दफा स्कों कंप्लीट दिख लेते हैं कि यह कैसा लग रहा है ठीक है तो यहां से दुबारे प्रिव्यू कर लें इसको बंद कर दें और एडिट इलेमेंटर अरे यार में से डारेक्ट आजें ठीक है इसको रिफ्रेश्च कर लेंक दफाप पेच को कि में पीश तो सही जो वेबसाइट पर खुलेगा और चीक है उसके बाद टैबलेट पेच भी देख लेते हैं चीक है और मुबाइल पेच भी देख लेता है कि यहां पर थोड़ा सा मुझे स्पेस जादा लग रहा है चाहें तो आप स्पेस यहां सागे इसको कम भी गर सकता है ठीक है वह आप देख लीजेगा तो जनाब यहां तो हमारी हमारा पेज दन हो गया ठीक है पैज बन चुका है ठीक है बढ़ आगर क्लिक करें तो हमारा अबाउट का भी पैज वी सर्विस का करने के बाद उस पेज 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 जाए ठीक है तो उसके लिए हम क्या करें सबस्व बहले तो वहाता है大家好 पेजदी पांटें और आल पाने के बाद यहां हमारे पेजिज आ रहे हैं ठीक है अब मैं एक सिंपल साप को करके बता जिता हूं कि होगा क्या अब जैसे कि आप इस पेश पायते हैं यहां पर लिखा है अब आउट ठीक है तो आप आज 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 आए अधिट पर आज आजए हैं इसको अपडेट कर दी आपने और इसको कर देना एडिट विथ ऐलेमेंटर लेट अज़ा अधिए हैं तो बेंट कि आप देखें अगर जगा हर उस पे आपके लेफ्ट नीचे और ऊपर हर जगा यह टॉप और बोटम पर यह समाएगा टॉप पर हैडर भी आएगा नीचे प तो आपने का करना है इस पर दुबारा क्लिक करें दुबारा आपको इसके पेज़ पर जाना पड़ेगा तो कोई मसले की बात नहीं पेजी स्पाइजें आप आप आएंगे अब आउट के अंदर as usual और जैसे कि आपने जब होम पेज बनाया था तो उसके अंदर आपने कर रह रहे हैं इसको अपडेट कर रहा था अब जब आप यहां पर इसको रिफ्रेश करेंगे तो यह चीज़ अट जाएगी ठीक है अब यहां पर हड़ी इस पर आपने एक पीज ओपन कर लिया इसी में आपको दिखाने के लिए यह आपने हैडिंग आप रखी और इसका नाम दे दिया अबाउट सेक्शन इसको सेंटर में कर दिया स्टाइल दे दिया इस पीच ते रहा आपको इस पीच को अडिश्क करने आप कर सकते हैं ठीक है अपडेट कर लिया ठीक है अब यह पहला पेज है हमारा ठीक है एक काम करते हैं इस पर आ जाता है वाफसी मैं ब्लॉक में आता है विजिट साइट करते हैं कौन सी यह आ लिए ठीक है यह आ रहा है यह अबाउट पर आपने क्लिक कर रहा यह अबाउट सेक्शन आटोमेटिक आपको स्पेश पर ले जाएगा जो मैंना भी क्रेट कर रहा ठीक है और यह देखें हाईलाइट भी होग करती है बट यह स्टार्ट है कि वह स्टार्ट है कि आप इसके जरीए अपने क्लाइन की वैबसाइट एजिली बना सकते हैं और भाई पैसे भी गमा सकते हैं यह शर्तिया में कह रहा हूं इसका आपने प्रैक्टिस कर ली तो खुद आपको जनून हो जाएगा क्यार मैं जोगी उपर ठीक है उम्मिद करता हूं कि आपको यह पूरी वैबसाइट पसंद आई होगी तो जनाब इजादे दिए अपने अपने के साथ के अपना बहुत साथा ख्यार लखेंगा शारुक को टेक केर बाई बाई